सर्व प्रथम माशार्दे को नमन करती हूँ मंच को प्रणाम करती हूँ प्रथम पंक्ती में उपस्ते हमारे जो बड़े महमान यहां बैठे हैं उनको प्रणाम निवेदित करती हूँ और अभी का आशरवाद चाहती हूँ क्योंकि आपका आशरवाद इश्वर का आशरवाद होगा ऐसी काम ना करते हुए मैं माशार्दे के चरणों में जो शब्दों की अदिश्ठात्री देवी है दैनिक जागरन का ये मंच है पढ़ाई लिखाई का काम होता है उनकी कृपा उनका आशरवाद हमें चाहिए मैं निवेदत करती हूँ सुनिएगा आपने शब्दों के सुम्बन समर्पित करने की कोशिश करती हूँ आपकी तालिया आशरवाद सुरू पुछ तक पहुँचे मैं शुरू आट करते हूँ सुनेगा क्या कहती हूँ मा से सुरे अपने सुर मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी अगर आप मेरी बात से सहमत हूँगे आपके मन के उद्गार हूँगे तो आपकी तालिया मुझ तक पहुँचेंगी इधर वाले लोग थोड़े खामोश मुझे नजर आ रहे हैं मैं चाहती हूँ अब भी उन मुक्ता से सुने अच्छा लगेगा आपकी भागेदारी होगी बहुत आरंदा हैगा मैं पढ़ती हूँ के अपने सुर मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी अपने सुर मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी ग्यान की जोती जला दो मसुरों की रानी अपने सुर मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी और मा शार्दी की भीडा जब बच्चती है तो क्या होता है ये पंक्तिया निवेदित करती हूँ के तेरी वीरा से जमी आसमान जूम उठे जो में ब्रह्मान भी एक पल में सुरों की रानी जो में ब्रह्मान भी एक पल में सुरों की रानी अपने सुर मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी और आप सभी जानते हैं सुर्दास जी नेत्रहीन थे महा कभी थे उनके पास सुर्ण नेत्रहीं थे लेकिन वो अपने मन के उद्गारों से पूरी समाज को आइना दिखाने का एक वस्रा रखते थे मैं यहां से पंक्तियां उठाती हूं पढ़ती हूं सुनेगा बहुत छो सुर्दास करते थे वंदना जभी तेरी सुर्दास करते थे आँख वालों की खुली आँख सुरों की राने अपने सुर्दास करते थे आँख वालों की खुली आँख सुरों की रानी अपने सुर्मुझ को भी दे दो मसुरों की रानी और इन अंटिम पंक्तियों में मैंने क्या दुरिश्य सजाने की कोशिश की है आप तक कोई बिना किसी बात के मैं पहुचाते सुनिएगा अब तेरे सुर देते थे बुझते दीपक भी जले दिन में सुरों ने सुरों की रानी अपने सुर मुझको भी दे दोमा सुरों की राणी